खबर राज़ानी देरादून से है जहां नीती आयोग भारत सरकार ने शुक्रवार को SDG 2023 से 2024 की रिपोर्ट जारी कि है बतादे कि रिपोर्ट में उत्तरा खंड ने सतक विकास लक्षयों की कसोटी पर खरा उतरते हुए पूरे देश में पहला स्थान हासिल किया है रिपोर्ट बताती है कि उत्तरा खंड तेजी से विकास की राह पर आगे बढ़ रहा है बई नीती आयोग ने शुक्रवार को 2023 से 2024 की SDG रिपोर्ट जारी की है बई रैंकिंग में उत्तरा खंड ने सरवाधिक अंक लेकर पहला स्थान हासिल किया है प्रदेश वासियों को बधाई देते हुए मुख्यों मंतरी पुषकर सिंधामी ने कहा ये प्रदेश की देवतुल जंता के आशिरवात और सहयोग से ये उपलब्धी हासिल हुई है हमारे लिए बहुत ही उत्सा परदग है कि सतत प्रिकास लक्षों के प्रापती में उत्राखंड हिंदुस्तान स्रेश राज्जियों में पहले नमबर के राज्जियों में आया है निश्ची रुप से हमारे प्रदान मंतरी आदरणी मोदी जी के नेतोत्र में हमारी डबल इंजिन की सरकार लगातार उत्राखंड को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रही है और हर द्रिस्टी से उत्राखंड समय की तरुप से विकास की और आगे बढ़े उसके लिए पुरा नियोजन और प्रवद्धन किया जा रहा है इसके साथ साथ आदरी प्रदान मंतरी जी ने जो बाबा केदार की भूमी से कहा था कि 21 सदी का तिसरा दसब उत्राखंड का दसब होगा ये आकड़े बताते हैं कि हमारा राज्य उस दिसामा आगे बढ़ रहा है मैं प्रदेश वासियों की सबको बढ़ाई देता हूँ